नमस्कार, cgnewsplus24 में आपका स्वागत है, सबकी बात सच के साथ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर।
जल्द स्पेस स्टेशन जाएगा भारतीय अंतरिक्ष यात्री, इसरो का खास प्लान, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने किया खुलासा। भारत जल्द ही इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में अपना पहला अंतरिक्ष यात्री भेजने की तैयारी में है। मंत्री जितेंद्र सिंह ने लोकसभा में इस बात का खुलासा किया है। उन्होंने बताया कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का एक गगन यात्री अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन आईएसएस की यात्रा करेगा। यह इसरो, नासा और एक निजी कंपनी एक्सियम स्पेस के एक संयुक्त मिशन होगा। इस मिशन के लिए इसरो ने एक्सियम स्पेस के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ये मिशन अगस्त 2024 में फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर से लॉन्च किया जा सकता है। अगस्त में गगनयात्री का स्पेस मिशन इसरो के एक अधिकारी ने कहा कि नासा और एक्सियम स्पेस ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के लिए चौथे प्राइवेट अंतरिक्ष यात्री मिशन के लिए एक ऑर्डर पर साइन किए हैं। इसे फ्लोरिडा स्थित कैनेडी स्पेस सेंटर से अगस्त 2024 के पहले लॉन्च की संभावना नहीं है। इंटरनेशनल स्पेस मिशन के लिए चुने गए गगनयात्री उन चार भारतीय वायुसेना पायलटों में से एक होंगे जिन्हें गगनयान मिशन के लिए ट्रेन किया जा रहा है। क्या है पूरा प्लान, मंत्री जितेंद्र सिंह ने बताया। इसरो के एक बोर्ड ने इन चार पायलटों को चुना था। इन सभी ने रूस में अंतरिक्ष यात्रा के बेसिक मॉड्यूल पर ट्रेनिंग ली है। फिलहाल ये सभी गगनयान मिशन के लिए बेंगलुरु में इसरो के अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण केंद्र में ट्रेनिंग ले रहे हैं। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने बताया कि गगनयान प्रशिक्षण कार्यक्रम के तीन में से दो सेमेस्टर पूरे हो चुके हैं। ट्रेनिंग के लिए जरूरी सिमुलेटर और स्टैटिक मॉकअप भी तैयार है। मानव को अंतरिक्ष में ले जाने वाले रॉकेट के कुछ हिस्से भी तैयार हैं। टीएमसी सांसद सौगत राय के लोकसभा में पूछे गए एक सवाल पर केंद्रीय मंत्री ने ये जवाब दिया। गगनयान प्रोजेक्ट से पहले ये खास मिशन। गगनयान प्रोजेक्ट इसरो का एक महत्वाकांक्षी मिशन है। इसके तहत तीन अंतरिक्ष यात्रियों को 400 किलोमीटर की कक्षा में तीन दिन के लिए भेजा जाएगा और उन्हें सुरक्षित वापस धरती पर लाया जाएगा। यह मिशन 2025 में लॉन्च होने की उम्मीद है। ये मिशन भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इससे भारत मनुष्य को अंतरिक्ष में भेजने की क्षमता रखने वाले देशों के एक चुनिंदा ग्रुप में शामिल हो जाएगा। इससे स्पेस साइंस के क्षेत्र में भारत की स्थिति और मजबूत होगी।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए cgnewsplus24।